महाराष्ट्र की सियासी नब्ज और वोट बैंक को देखते हुए इसी नारे के इर्द गिर्द आपने शब्दों को पिरो करके गीत बना डाला। अब आप कहिएगा कि ये बीजेपी का ऑफिशियल गीत नहीं है। मैं जानना चाह रहा हूं, क्या ये ऑफिशियल गीत बीजेपी का बनने जा रहा है? तय हो गया क्या ये नारा महाराष्ट्र के लिए?
देखिए प्रत्युष जी, बीजेपी का ऑफिशियल गीत, बीजेपी के ऑफिशियल कैंपेन से आप बहुत अच्छी तरीके से वाकिफ हैं, पर ये जो नारा है ये जनमानस का नारा है। batenge to katenge, या आज देश की जनता, देश के हर प्रदेश की जनता समझती है, जानती है और ऐतिहासिक रूप से जानती आई है।
हम्म। हम्म।
United we stand, divided we fall. अंग्रेजी में इनको अच्छा लगता है तो अंग्रेजी में कह देते हैं, इनको चाइना से प्यार होगा तो चाइनीज में कह देते हैं, इटालियन अच्छा लगेगा तो उस भाषा में समझा देते हैं। इसमें गलत क्या है? पर ये लोग जो समाज को बांटना चाहते हैं वो कहीं ना कहीं इसमें अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए इस बात से घबरा चुके हैं, पसीने छूट चुके हैं। अब आप मुझे बताइए, जिस देश के अंदर जहां पर एक नेता कहता हो कि पंद्रह मिनट के लिए पुलिस को हटा दीजिए और फिर हम सबका हिसाब बराबर कर देंगे, वो कम्युनल है या ये कम्युनल है?
हम्म।
वो क्या कहना चाहते हैं? जहां पर शरद पवार जी दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में कहते हैं कि मुसलमानों को एकजुट होकर के हमारे लिए वोट करना चाहिए, वो कम्युनल है या ये कम्युनल है?
हम्म।
जहां पर नारे लगाते हो वोट जिहाद करने का, वो नहीं इनको दिखाई देता।
हम्म।
जहां इनके नेता कहते हो कि हम सबका हिसाब कर देंगे, वो नहीं दिखाई देता।
नहीं तो सिद्धार्थ यादव जी एक क्लैरिटी, एक क्लैरिटी चाहिए।
बाटला इनकाउंटर को तो फेक बता देते हैं।
सिद्धार्थ यादव जी एक क्लैरिटी चाहिए, ये बटेंगे से मतलब क्या है? हिंदू मुसलमान या जात पात?
देखिए प्रत्युष जी, समझदार कोई भी व्यक्ति होगा तो वो समझ जाएगा।
नहीं नहीं आप समझाइए ना।
हमारे जो भेद हैं उन भेद मैं समझ मैं इसलिए आपको समझा देता हूं ताकि जिनको पैनल में कुछ लोग हो सकते हैं समझ ना आ रहा हो तो उनको समझाने के लिए आवश्यक है।
हम्म हम्म
हमारे समाज के जो भेद हैं, जिन भेदों को बढ़ाते हुए कुछ राजनीतिक गिद्ध राजनीति आज तक करते आए, समाज को बांटते हुए, उस उन भेदों में हमको नहीं बंटना है।
हम्म हम्म
हम बटेंगे तो निश्चित रूप से कटेंगे, एक रहेंगे तो नेक रहेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म हम्म।
अब वो जाति के आधार पर है, वो हमारे धर्म के आधार पर है, वो क्षेत्र के आधार पर है।
एक लोकसभा चुनाव के समय में भी एक गीत बड़ा हिट हुआ था। लोकसभा चुनाव के समय भी एक गीत बड़ा हिट हुआ था, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे। बीजेपी के कई नेताओं ने मन से भाषण में इसका इस्तेमाल भी किया था। विपक्ष कह रहा है कि जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, खुद राम की नगरी में हार गए और ये जब खुद यूपी को संभाल नहीं पाए तो महाराष्ट्र क्या संभाल पाएंगे? सिद्धार्थ जी।
मैं तो मानता हूं कि विपक्ष का विपक्ष का जो एक वैचारिक दिवालियापन हो चुका है, उसका परिणाम है कि वो ऐसी बातें कहते हैं।
हाँ। हम्म।
अजमेर के अंदर भारतीय जनता पार्टी जीत गई, अजमेर शरीफ है वहां पर, ये आर्ग्यूमेंट वहां पे देंगे? जामा मस्जिद जहां पर है दिल्ली के अंदर, वहां भारतीय जनता पार्टी ये आर्ग्यूमेंट देंगे? पर सनातन धर्म को गाली देना, सनातन धर्म को कहीं ना कहीं घसीट करके अपमानित करना और अपने नेता को अयोध्या नरेश बताना, जो पार्टियां इस ऐसे कुकृत्य करती हो, मैं मानता हूं कि देश की जनता उनको बहुत अच्छा जवाब देने जा रही है।
हम्म हम्म
रही बात, आज तक समाजवादी पार्टी के नेता और उनकी पार्टी वो राम मंदिर के दर्शन नहीं कर पाए और फिर इन नारों से घबराते हो तो पहले अपने दामन में देखना चाहिए।
ठीक है जी,
तुष्टिकरण की राजनीति के दिन जा चुके, सच्चाई इस देश में बोलेंगे तो भलाई रहेगी।
हम्म जी। अखिलेश प्रताप सिंह जी, लोकसभा में आपने कहा कि बीजेपी धर्म, जाति, संप्रदाय के नाम पर लोगों को बांट रही है, नफरत फैला रही है, और आपके इस नारे का फायदा भी आपको मिला, सिर्फ आप ही को नहीं, इंडिया अलायंस को भी मिला।
जी।
लेकिन क्या हुआ कि हरियाणा में आपका ये नारा फेल हो गया? कहीं ये नारा तो बीजेपी का हिट नहीं हो गया जिसकी वजह से आप फेल हो गए? ना बटेंगे ना कटेंगे।
आ, आपको गलतफहमी है, अब बुरी तरह गलतफहमी है, चूंकि गलतफहमी पता ना है कि नहीं है, मैसेज आया होगा व्हाट्सएप पे, इसलिए आपको ये भाषा बोलनी है।
हम्म नहीं नहीं जी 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 आप बोलेंगे, आप बोल, हाँ हाँ आप हाँ व्हाट्सएप, टेलीग्राम सब जगह मैसेज आ गया।
हरियाणा में मात्र हम पॉइंट जीरो कुछ परसेंट के डिफरेंस से चुनाव हारे हैं। हाँ, सुन, सुनिए, अब सुन लीजिए, अब सब सुना, हाँ सुन लीजिए, सुन लीजिए।
हाँ सर बताइए। हम्म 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 हम्म, बताइए।
तो हरियाणा में हम point zero one percent two percent के मार्जिन से हारे हैं, जिसमें लगभग सत्रह सीटें ऐसी थी जिसमें कांग्रेस के रिबेल बीस हजार से पचास हजार वोट पाए थे और चार पांच जगह तो कांग्रेस दूसरे स्थान पे थी। हम सिर्फ अपने रिबल ठीक कर लिए होते, अपनी कमियों से हारे, इस नारे से नहीं हारे।
हम्म
देखिए प्रत्यूष जी, जैसा आदमी का चरित्र चिंतन स्वभाव होता है उस तरह की भाषा और उस तरह के आचरण वो करता है। हमारे मानव समाज में या सनातन धर्म में अभिव्यक्ति के लिए दो प्रकार की भाषाओं का प्रयोग होता है, एक सौम्य सरल सभ्य और एक हिंसक कट्टर, जिसे अतीत में उसकी चर्चा फिर यहाँ नहीं करूंगा, जाने दीजिए। तो जो सभ्य होता है वो और जो थोड़ा पढ़ा लिखा समझदार किस्म का अच्छी सोच का होता है, सबको लेके चलने की बात करता है, वो भाषा दूसरी होती है। लेकिन जो लोगों को डरवा करके, धमका करके, धौसिया करके अपने पक्ष में और लोगों को घबराना चाहता है, विपक्ष के लोगों को, ये जो साथ नहीं है, वो इस तरह की भाषा बोलता है। यह किसी भी प्रकार से सभ्य समाज या लोकतांत्रिक समाज की भाषा नहीं, ये फांसीवादियों की भाषा है।
हमारे यहाँ यदि किसी चीज को करने से मना किया जाता है तो कहा जाता है कि जहाँ सुमति तहाँ संपत्ति नाना, जहाँ कुमति तहाँ विपत्ति निदाना। सब तरीके से समझाया जाता है। लेकिन यही बात अगर कट्टर हिंसक बातें करेंगे तो जो भाषा बोली जा रही है बीजेपी के द्वारा वो इस तरह से बोली जा रही है।
हम्म हम्म।
और देखिए ये कौन बोलता है दुनिया में हिंसक तत्व?
लेकिन बीजे लेकिन बीजेपी बीजेपी के इस नारे में जो योगी आदित्यनाथ ने हरियाणा चुनाव प्रचार के समय इस्तेमाल किया था, एक सेकंड, एक सेकंड सर, एक सेकंड, एक सेकंड सर, बिल्कुल बिल्कुल दस सेकंड लूंगा सर, बिल सर दस सेकंड लूंगा, दस सेकंड लूंगा सर, सर दस सेकंड लूंगा, एक सेकंड सर, आप नहीं नहीं, आप बोलने के लिए आजाद हैं सर, अभिव्यक्ति की आजादी है, हमारे शो में अभिव्यक्ति की आजादी है, आप जो चाहे बोल सकते हैं, जो इल्जाम लगाना लगा सकते हैं, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, जनता देख समझ रही है सर।
एक, एक मिनट रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, अरे रुक जाइए, रुक जाइए, आपका, अरे आपका ये अब आठवीं बार दोहरा रहे हैं, आप अपने एजेंडे पे, आप अपने एजेंडे पे बार बार आ रहे हैं, आते रहिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप करिए अपना काम करिए, आप, आप हाँ बोलिए, बोलिए, नहीं बोलिए ना, आप बोलिए, आप बोलिए, अरे आप बोलिए ना भाई, बोलिए तो, अरे आप।
आज खुलेगा 24 साल पहले का सबसे बड़ा राज, टीवी इतिहास में भारतीय सेना पर सबसे बड़ा खुलासा। आज अगर आपने Zee News नहीं देखा तो राज पता नहीं चल पाएगा। सेना पर हैरान करने वाला एक्सक्लूसिव खुलासा रात नौ बजकर सत्तावन मिनट पर देखना मत भूलिए। Operation Rahul.
Zee News.